अगला question जो है उसमें क्या लिखा है कि एक 4 meter long ladder है एक 4 meter long ladder है जिसका weight है 25 kg तो ये ladder बना दी हमने यहाँ पर इसका मुझे weight basically weight नहीं है ये mass दे रखा है मुझे 25 kg it rests with its upper end against a smooth wall and lower end on a rough ground तो ये जो है ये smooth है और ये जो surface है ये rough है आगे देखते हैं क्या लिखा है what should be the minimum coefficient of friction अच्छा तो minimum coefficient of friction mu पूचा है इन्होंने between the ground and ladder for it to be inclined at 60 degree ये जो angle है 60 degree होना चाहिए with the horizontal without slipping और ये slip नहीं करनी चाहिए मतलब ये equilibrium में होनी चाहिए total equilibrium में होनी चाहिए मतलब इसके ओपर जो total force है वो भी zero होनी चाहिए और जो total इसके ओपर torque लगेगा वो भी zero होना चाहिए तो इसके लिए पहले अपने को देखना पड़ेगा कि इसके ओपर forces कौन कौन से लग रही है इस सबसे पहली force तो इसके ओपर इसका weight लग रहा होगा और weight कितना लग रहा होगा W कहां लग रहा होगा बिलकुल ladder के center में इसके center of mass पर ठीक है फिर आगे क्या दे रखा है अपने को इसके length भी दे रखी है 4 meter वो हम लिख ले दे एक बार अच्छा और क्या लग रहा होगा इस दिवार से यह वाली दिवार से इसको reaction मिल रहा होगा इदर इसको हम R1 माल लेते हैं यहां से भी इसको reaction मिल रहा होगा perpendicular direction में इसको आप R2 माल लो और इस ladder की जो slip होने की tendency है वो किदर को है इस side को इदर को slip होने की tendency है इसकी तो friction किदर लगेगी? Friction लगेगे यह opposite direction में यह लग गई friction ठीक है? अब आगे देखते हैं हमें पहले net forces के उपर zero करना है ठीक है? Net force zero करेंगे तो पहले हम एक काम करते हैं कि हम horizontal direction के along net force zero करते हैं horizontal के along दो ही forces लग रही है एक लग रही है friction और दूसरे लग रही है कौन सी? reaction R1 ठीक है? vertical के along भी दो ही forces लग रही है एक लग रहा है weight और दूसरा है R2 तो यह मैंने उन दोनों के लिए equations लिखती चलो ठीक है अब आगे देखते हैं आगे हमको torque balance करना है तो torque जो है वो हम किसी भी point के बाउट है point Q तो P के about हम torque को balance करते है अब P point से जो forces pass हो रही होंगी उनकी वज़े से तो यह talk जो होगा वो क्यो होगा? 0 ठीक है? यानि कि R2 और F की वज़े से यहाँ पर कोई भी torque नहीं लग रहा होगा यहाँ पर जो torque लग रहा होगा इस तरह से घुमाने की tendency होगी clockwise direction में और R1 की tendency होगी इसे clockwise, sorry, anticlockwise घुमाने की तो दोनों का जो torque लगेगा वो equivalent opposite आएगा तो R1 की वज़े से जो torque लग रहा होगा R1 into perpendicular distance from this point perpendicular distance कितना है? यह length इसको हम O मान लेते हैं OQ और weight की वज़े से जो torque लग रहा होगा वो होगा W into perpendicular distance अब perpendicular distance यहाँ पर कितना हो जगा? इतना ठीक है? इसको हम ले लेते हैं कोई point R ठीक है? तो यह होगा W into PR तो सबसे पहले अब हमको क्या करना पड़ेगा कि हमको OQ और PR की value भी find करनी पड़ेगी R1 तो चलो F के बराबर हो गया OQ किसके बराबर है? OQ यह length है न? तो OQ जो है वो 4 का sin component हो जाएगा OQ को मैं ऐसा लग सकते हूँ OQ is equal to 4 sin 60 degree and this is W into PR अब PR जो है वो कितना होगा? भाई यह जो letter की आधी length है यह होगी 2 meter है ना? तो PR को मैं लिख सकती हूँ 2 cos 60 degree सही है ना? अब friction कितना आ जाएगा? friction आ जाएगा मेरे पास mu into R2 into अब यहाँ पर थोड़ा simplify कर जाते हैं पहले ही इसे 2 लिख जाते हैं into 2 sin 60 यानि कि 2 root 3 by 2 equal to W और यह cos 60 कितना होदा? 1 by 2 तो यहाँ से 2 और 2 cancel हो जाएगे R2 देखो R2 भी W के बराबर है तो यहाँ से R2 और W भी cancel हो जाएगा तो mu अपने पास आ जाएगा 1 by 2 root 3 यह आप solve करोगे तो यह आएगा 0.29 के बराबर थोड़ा लंबा चला गया यह equation पर I hope आपको समझ भी जरूर आया हो और फिर भी लगे नहीं समझ में आया तो मुझे बताना जरूर आप इसको मैं दुबारा solve करवा दूँगे यह हुआ option B ठीक है? चलो अब आगे बढ़ते हैं अगले equation में अब अपने को क्या दे रखा है कि an object is kept on a smooth inclined plane of 1 in L सबसे पहले तो जब यह लिखा हो कि 1 in L इसका मतलब क्या होता है? 1 in L का मतलब होता है sin theta हमें sin theta की value दे रखी है 1 by L यानि कि यह कोई ऐसा triangle बन रहा है जिसमें perpendicular अगर 1 है तो hypotenuse L है यहां से हम base भी निकाल सकते हैं base कितना होगा? it will be equal to under root of hypotenuse का square minus perpendicular का square यह मैंने Pythagoras theorem लगाया यहां पर तो यह होगा L square minus 1 ठेक है न? और यह है angle theta अब क्या लिखा है? the horizontal acceleration to be imparted to the inclined plane so that the object is stationary relative to the inclined अच्छा तो अब अपने को यह जो inclined plane एक दे रखा है यहां पर theta इसके उपर हमने एक object रखा है ठीक है? mass m मान लेते हैं इसका यह इस तरह का question बहुत आता है आप direct इसका result भी याद रख सकते हैं कि acceleration जो होगी वो g tan theta के बराबर होनी चाहिए यह बहुत important है इसको दिबाग में बिठा लेना लेकिन यह आता कैसे है वो भी मैं आपको समझाती हूँ यहां पर okay तो हम मान लेते हैं हमने जो inclined plane है उसको इस तरह से acceleration दिया ठीक है? अगर हम इसको inclined plane के reference से देखें तो आपको क्या करना पड़ेगा आप एक बर इसके उपर बैट जाओ तो कि जब आप inclined plane के उपर बैट जाओगे तो question के according inclined plane आपको हमेशा left पर दिखना चाहिए ठीक है ना? तो उस case में आप इसके उपर एक pseudo force लगाओगे opposite direction में M में लगा दिया आपने pseudo force? ठीक है अब आपको block left पर दिख रहा है और आपको block पर कौन सी force दिख रही है? mg sin theta नीचे की direction में तो आप यह जो pseudo force लगी है इसका component along the inclined plane parallel to the inclined plane ऐसा होना चाहिए जो कि इसको balance कर सके mg sin theta को यह component कितना होगा? यह angle देखो जी थीटा है तो component आजगा ma cos theta तो ma cos theta इस तरह से लगना चाहिए ताकि वो mg sin theta को balance कर सके तो यहाँ से हमारे पास a आजाएगा g tan theta ठीक है? तो acceleration जो मेरे पास आएगी वो होगी g tan theta tan theta आप इस triangle में देखो तो कितना है? perpendicular 1 है upon base under root of l square minus 1 यह आगया हमारा answer तो answer होगे option c अब आप खुद ही सोचलो बच्चेओं कि अगर आपको यह formula पता हो पहले से result आपको दिहान में हो तो आप इस question को कितना जल्दी solve कर सकते हो? है ना? otherwise end time पर कई बार हमारा पर time नहीं हो ताकि हम चीज़ों को derive कर सके तो जितना हो सके अभी end time पर आप चीज़ों को दिमाग में रखने की कोशिश ज़रूर करें ठीक है? आगे बढ़ते हैं चलो ओके जी यह आगे अब अपने पास कुछ equilibrium वाला question तो अपने को तीन force दे रखे हैं P, Q, R है ना? तीनों coplanar है यानकि एक ही plane में लाई कर रही है तो P की value मुझे दे रखी है 1.9318 kg weight ओके तो R की value मुझे बतानी है क्या होगी kg weight में और sin theta 1 की value भी मुझे दे रखी है 0.9659 एक चीज़ हम यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका double है यह है ना? तो ऐसा number देखे घबराना मत कि यह कैसा number दे दिया sin theta 1 की value का double है यह तो यहाँ पर हम lamist theorem लगा लेते हैं lamist theorem की according हमें पता है कि P divided by P का opposite angle देखना हो तो इसमें है sin theta 1 जैसे यह P है यहाँ पर तो इसका opposite angle देखो theta 1 equal to R by sin 150 degree यह यह lamist theorem R की opposite angle कौन सा है? यह वाला 150 degree ठीक है? तो चलो अब इसमें values put कर देते हैं P की value 1.9318 sin theta 1 की value दे रखिए 0.9659 equal to R की value मुझे निकाल ली है और sin 150 को हम कहा लिख सकते हैं sin 180 minus 30 तो इसको cancel करेंगे 2 आ जाएगा और R की value आ जाएगी मेरे पास 2 2 इंटू अब sin 180 minus 30 क्या होगा sin 30 यह हो जाएगा 2 इंटू 1 by 2 यानिके 1 तो अंसर आजएगा अपने पास option C 1 आगे बढ़ जाते हैं अब अगले equation पर अब particle moving in uniform circle makes 18 revolution in 1 minute अच्छा तो अपने को दे रखा है कि 1 minute में 18 revolution यह particle कर रहा है radius of circle दे रखा है अपने को 10 cm इसे हम ऐसा unit में convert कर लेते हैं 0.1 meter the speed of particle is अच्छा speed पूचिए हमसे particle की क्या होगी तो यहाँ पर हम लोग क्या लगाएं v equal to omega r लगा सकते हैं है ना omega क्या है angular velocity अभी मैंने कुछ दिर पहले भी equation कर आया था आपको ऐसा और omega को हम लिख सकते है 2pi into frequency into r 2pi को as it is लिखे frequency क्या होगी number of revolutions divided by time तो कितनी revolution हो रही है 18 revolution हो रही है कितने time में 60 seconds में क्यों क्योंकि 1 minute 60 seconds के बराबर होता है है ना into radius radius कितना है point 1 अब इसको जब हम solve करेंगे हमारे पास क्या answer आएगा हमारे पास जो answer आएगा 6pi into 10 raise to power minus 2 meter per second ठीक है तो answer आजएगा इसका option D आगे बढ़ जाते हैं अगले question पर अपने कोई card दे रखी है जिसका mass 1000 kg है it moves on a circular track of radius 20 meter radius के दे रख है 20 meter if the coefficient of friction coefficient of friction कितना है भाई point 64 ठीक है maximum velocity with which the car moves तो यह actually direct formula है maximum velocity on a circular track उसका direct formula है maximum velocity होती under root of mu rg इसको बहुत जादे आपे derive अगरा करने की ज़रूरत नहीं है इसका derivation में आपको फिर कभी जब हम इसके ऊपर detail में बात करेंगे तब मैं करवा दूंगी तो mu की value दे रखी है R की value दे रखी है 20 and G की value 10 10 इसको आप solve करें तो यह आजाएगा अपने पास कुछ 8 root 2 meter per second 8 से जफ्ट बड़ी जो value दिख रही है इसको आप solve भी करेंगे तो answer यह आएगा 10 10 10 10 10 10